बुन मॉनिक इस्टुडे हैं, आई आपू नम पांगे, इंग्लीज में होती, स्टेलर फॉर्थ सब्जेक्ट हिंदी, चैप्टर टू, अंधो की हाथी, तो बच्चो, लिगा हानी बिने आपको पेहले पिरेड में समझा दिया है, समझ में आदिया हैं, तो चलो, बुको बे आदि केक्था साइज में सब्दार्जट सम्झाते हिंदी, तो शूर्दास, शूर्दास मेंज अंधा, या जिसे दिखाईना देता हूँ, ओके, इच्चा, इच्चा मेंज अगांचा, अगांचा, चर्चा, चर्चा मेंज आपसमें पच्चिक्र, करना, आपसमें, आपसमें बाची, करना, तमाम, तमाम इस बहुत जादा, बहुत जादा, टाटोलना, टाटोलना मेंज चूकर देखना, चूकर देखना, बच्चे जीदा आपसमें आपसमें ना, ओके, अब नेच्चे है रिकतस्थान बल, आपके बुद में है रिकतस्थान बल, फर्स्ट चारू आदमी, क्या थे, चारू आदमी, आंजे थे, वे इतनी दाओं में, पैदाओं में थे, हाथी के बारे में सुनकर में क्या करने लगे, तो हाथी के बारे में सुनकर में चर्चा करने लगे, चर्चा, नेच्ट, महावद को या हाथी को जरा, क्या करने लिए मोलेखे, संभालने लिए, तो महावद को या हाथी को जरा, संभाले रगना, तिसरे अंधे ने हाथी, क्या बताया, तो दीशरे लिए, तीसरे का हाथ, हाथी के बेट पर आया था, इसलिए उसे जो आभाल वहा हुआ हुआ, मटके जैसा, उसने क्या बताया, हाथी तो मटके जैसा है, अब चलो पर कुछ इस पर प्रश्न मनाते हैं इस कहानी के आधार पर प्रश्न मनाते हैं तो बच्चों हाथी कहा रहता हाथी बारा थे रहता ना तो एक से क्या होगा बारा अन्धिन हाथी को देखने की इच्छा किसे से प्रकटके थे किसे बोले थे कि जरा आप हाथी को सम्हाले रखना मैं भी इसे छूकर देखना चाहता हूं तो किसे बोले थे महाव से ऐसा क्या होगा महाव महावद ने अन्धू को क्या कर संभूदी किया था महावद ने अन्धू को क्या कर संभूदी किया था सूरदास सूरदास कि बोले था तो यहां प्रेंचरोगा सूरदास नेच्छ अन्धूने हाथी को किस प्रकार रजाना कीस प्रकार छें, हाधी को पेचालना, तो टाटोल करते हैं खाथाना, टाटोल, टाटोल कर टाटोल, टाटोल कर तो यह होगे आपका, वेस्ट चेन एंसर अब हम आते हैं, हेच, विरोण सब्द, विरोण सब्द को कहते हैं, किस किस नाम से जाते हैं, विरोण सब्द को, विरोधी सब्द, उल्डे सब्द, विप्रीत सब्द और विप्रिता अथक्षब कहते हैं तो आज हम विरोण सब्द बनाने के लिए को बताते हैं गाम, गाम का मुल्टा क्या होगा? सहर नेट्ष्ट, सुख, सुख का भी नम सकते क्या होगा? दुख नेट्ष्ट, जूट, जूट का भी नम सकते क्या होगा? सच हसना का विलूम सब फो ना तुम चुई लिरा गाव का विलूम सब हमादी नी के सामा अन्हा समर के शब्र तो स्माना के सवा लिखते हैं अंधा को औरी केते हैं तो अद्धा को सूर दाश कहते हैं सूर दाश नेक्ट गाउम गाउम को अरूं कहते हैं ग्राउम नेक्ट हाथी हाथी को और किस ताथ से जानती है गर्स नेक्ट कहानी को अरूं कहते हैं कखा तो अच्चो ये चाक्राट हो अंदों की हाथी की सभी एक्सरसाइज कम्प्रेट हो गए पूरे हो गए आपको समझ में आगे आना अब इसको इस कहानी को पूरा कड़ना पर साथी एक्सरसाइज नोट बूक में लिखना लर्ण करना ओके तरने बाद अच्छा एक आपको आपको समझ में आपको अपको एक्सराइब यूर्ण करना यूर्ण में सबस्प़वड़़ एक्सराइब इसना यूर्ण झाल झाल झाल